Hello everyone, welcome back to our channel hyper trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों आज सुबह मैं Nifty और बैंक Nifty लाइव था, अढ़ाई घंटे मैं लाइव पे बैठा हूं और लाइव स्ट्रीम पे मैंने चार कॉल दिए हैं। पहला एस एल हुआ है, बाकी पूरे टारगेट हिट हुआ है और जैकपॉट कॉल भी दिया था। जैकपॉट कॉल भी दो के दो हमारे हो गए टारगेट अचीव। अगर आप लाइव स्ट्रीम नहीं देखे हैं तो आप जाके लाइव स्ट्रीम देख सकते हैं, ऑप्शन स्कैल्पिंग। एंड मैं जो लेवल अपडेट देता हूं मैं वही लेवल्स पे काम करवाता हूं, मैं दूसरे लेवल्स पे काम नहीं करवाता। और जो लेवल्स मैं सुबह अपने ग्रुप में फ्री टेलीग्राम ग्रुप चैनल में विद Technical Analysis देता हूं उसके बेसिस पे ही मैं काम करवाता हूं। तो आप अगर लाइव स्ट्रीम जाके देखना चाहते हैं तो आप देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। अभी कल Nifty फिफ्टी में क्या होगा, Nifty फिफ्टी में कल क्या होगा वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कल फ्राइडे लाइव मार्केट है और फ्राइडे लाइव मार्केट सबका यही रहता है कि मार्केट पॉजिटिव रहता है। तो मैं आपको एक बता देता हूँ, यहाँ पे अगर आप ऊपर से भी देखेंगे या आप प्रीवियस ब्रेकआउट से भी देखेंगे, एक सपोर्ट है हमारे Nifty फिफ्टी में। अभी Nifty फिफ्टी में जो सपोर्ट लेवल है वो है nineteen three one seven and previous breakdown level है नाइनटीन फोर फिफ्टी। यानी जब तक Nifty फिफ्टी ट्रेंडिंग नहीं रहेगा नीचे, जब तक नाइनटीन थ्री सेवेंटी नहीं ब्रेक करेगा, जब तक ऊपर की तरफ ट्रेंडिंग नहीं रहेगा, जब तक नाइनटीन फोर फिफ्टी का लेवल ब्रेक नहीं करेगा। तो Nifty फिफ्टी के लिए ये दो लेवल इंपॉर्टेंट है, रिसेंट लेवल्स इंपॉर्टेंट है Nifty फिफ्टी को ट्रेंडिंग में लेके जाने के लिए। अगर मैं one day candle chart analysis करूं, वन डे कैंडल चार्ट के हिसाब से प्रीवियस ब्रेकडाउन के नीचे ही मार्केट है। इसका मतलब ये है कि मार्केट Nifty फिफ्टी मार्केट में हम लोगों को एक शार्प सेलिंग देखने को मिलेगा, जो sharp selling in the future in the next months मैं देख रहा हूँ एटीन एट सेवेंटी फोर के पास, एटीन एट, एटीन एट सेवेंटी फोर के पास देख रहा हूँ दोस्तों मैं। एंड पंद्रह मिनट के हिसाब से अगर हम लोग एनालिसिस करेंगे कल के लाइव मार्केट के लिए, तो यहाँ पे एक ब्रेक डाउन लेवल है जो हमारे प्रीवियस ब्रेकआउट को इंडिकेट कर रहा है, प्रीवियस ब्रेकआउट को इंडिकेट कर रहा है जो मल्टीपल रिजेक्शन का साथ दे रहा था। एंड आज अपने आज के ब्रेकडाउन लेवल के हिसाब से रेसिस्टेंस नहीं पकड़ते हुए रिजेक्ट हुआ है और कल के ब्रेकआउट के वजह से वो वहाँ का सपोर्ट लिया एंड हमारा रियल ब्रेकआउट यहाँ पे है। एंड ये वाला हमारा ब्रेकडाउन लेवल है, यानी एक रेसिस्टेंस के जैसा भी काम करेगा। थोड़ा पीछे खींचेंगे तो आपको रेसिस्टेंस लेवल यहाँ पे भी दिख जाएगा दोस्तों।
तो अभी मैं आपको यहाँ पे समझाना क्या चाह रहा हूँ, मैं आपको समझाना ये चाह रहा हूँ कि Nifty 50 में अगर कल के लाइव मार्केट में, और मैं यही लेवल्स लेकर मैं लाइव बैठूँगा कल साढ़े नौ बजे, सॉरी नौ बजे, नौ बजे कल मैं बैठूँगा, तो आप देखना अभी यहाँ पे जो लेवल है, यहाँ पे इस लेवल का हमें कल रेसिस्टेंस मिला 14414 जाएगा, 1441 का रेसिस्टेंस मिला तो 19460, 19465 जाएगा, पर कल यहाँ पे रिजेक्शन मिलेगा, उसके बाद रैली मिलेगा। क्यों ऐसे बोल रहा हूँ? क्योंकि अगर आप एमएसीडी देखेंगे इम्प्रॉपर सेलिंग है और 20 ईएमए के नीचे है। कल हमें 20 ईएमए का सपोर्ट चाहिए और 200 ईएमए का सपोर्ट चाहिए पाँच मिनट में, पाँच मिनट में। तो वो लेवल्स कहाँ पे बन रहे हैं? वो लेवल्स यहाँ पे बन रहा है 19373, ये वाले लेवल्स बन रहे हैं 19373, ये वाले लेवल्स बन रहे हैं Nifty 50 में। तो मेरा ऑब्जर्वेशन एक ही है, कल मार्केट है बाइंग, ठीक है, तो उसका सपोर्ट 19321 पे तो लेना चाहिए, 19288 तो लेना चाहिए। अगर कल गैप अप हुआ तो मार्केट ट्रेंडिंग रहेगा, गैप डाउन हुआ तो थोड़ा नीचे जाके 19321 से लेके 19288 के बीच में से कहीं पर भी सपोर्ट ले सकता है दोस्तों। तो कल मैं मार्केट ऊपर के तरफ देख रहा हूँ, गैप अप भी हुआ ट्रेंडिंग रहेगा, गैप डाउन भी हुआ तो ऊपर के तरफ ट्रेंडिंग रहेगा, क्योंकि मार्केट अभी काफी गिर चुका है, काफी साइडवेज हो चुका है। अभी ये जो एक चैनल पे चल रहा है, इस चैनल को इसे ब्रेक करना है, तो नीचे ब्रेक करने के पॉसिबिलिटीज काफी कम है, काफी कम है पॉसिबिलिटीज, तो ऊपर ब्रेक करने के चांसेस ज्यादा है। अगर मैं देखूं, कहीं पर भी देखूं तो पुट राइटर हर जगह बैठे हुए हैं, पुट राइटर, पुट राइटर 19400 पे बैठे हुए हैं, 19450 पे पुट राइटर बैठे हुए हैं, 19500 पे पुट राइटर बैठे हुए हैं दोस्तों। एक, एक पोजीशन बना के बैठे हुए हैं कि इसको ऊपर लेके जाने के लिए। इसीलिए आज मैं ओपन इंटरेस्ट डाटा देख के ही आपको एनालिसिस दे रहा हूँ। तो यही था मेरा अपडेट Nifty 50 इंडेक्स पे। अगर आपको इंडेक्स पे एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.